चलिए बच्चों आगे शुरू करते हैं। आज के टॉपिक पर हम लोग डिस्कशन करेंगे बैंकिंग पोर्शन में जो आप लोगों का ट्रिपल सी में बैंकिंग का है पोर्शन, डिजिटल बैंकिंग या डिजिटल यूँ कह लीजिए कि सिक्योरिटीज़ को लेकर इजी सा पोर्शन है। इससे जीएस टाइप के सवाल बनते हैं और ये बड़ा इंटरेस्टिंग भी है। इस पोर्शन में लास्ट डे एक क्लास ऑलरेडी हो चुकी है जिसमें आपको मैंने टाइप ऑफ बैंक अकाउंट्स के बारे में ऑलरेडी बता दिया है। साथ ही साथ हम लोगों ने डिस्कस किया था केवाईसी क्या होती है। जरा बताइए केवाईसी का फुल फॉर्म क्या होता है?
Know your customer.
Know your customers. उसके साथ साथ हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं इस पे बैंकिंग में इस्तेमाल होने वाले अलग अलग प्रोडक्ट्स। याद है कल आप लोगों को मैंने डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के ऊपर बात की थी।
जी सर।
ओके, अब आप लोगों को एक छोटी मोटी चीज़ें और समझ लीजिए जो आपके काम की हैं, जो आपके लिए ज़रूरी हैं। एक तो ये टॉपिक बहुत ही यूजफुल था जिसमें मैंने आपको बताया था कि फिक्स्ड डिपॉजिट मिनिमम कितने दिन के लिए जमा की जा सकती है, सेवन डेज, और मैक्सिमम
Seven days.
Seven days.
Ten years.
टेन इयर्स तक के लिए। ठीक,
Ten year.
अब हमारे पास जो आज के टॉपिक है उस पर हम लोग बात करेंगे जिसमें कि आपको बैंकिंग प्रोडक्ट्स के बारे में बात की जाएगी। बैंकिंग प्रोडक्ट्स जिसमें आता है आप लोगों का चेक्स एंड डीडी। कोई बता सकता है चेक्स एंड डीडी क्या होता है? कोई डिफरेंस बता सकता है बच्चों, चेक्स एंड डीडी में क्या डिफरेंस होता है?
Cheque sir किसी को भी आप अ, जो है किसी को भी जो है आप मेड कर सकते हो, पर डीडी जो है किसी फर्म के लिए ही वो जो होता है, मतलब जैसे डिमांड ड्राफ्ट जो होता है मतलब।
नहीं, ऐसा थोड़ी है। आप डीडी भी किसी को भी आप लोग दे सकते हैं। आपको जैसे मुझे पे फीस पेमेंट करनी है तो आप चेक से भी कर सकते हैं, और मुझे फीस पेमेंट करनी है तो आप डीडी से भी कर सकते हैं, ऐसा कोई वो नहीं है। देखिए दोनों में डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस बहुत ज़रूरी है डीडी एंड चेक्स में। आप लोगों ने देखी तो होगी, नहीं तो स्क्रीन पर आपको पूरी दिख रही होगी चेक्स एंड डीडीज। ये आपके सामने साइड में चेक है जो लेफ्ट में है, और इधर राइट में जो है वो डिमांड ड्राफ्ट है डीडी। दोनों में एक बहुत ही सिंपल सा है, दोनों पेमेंट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसमें सेफ जो है, जो ज्यादा सुरक्षित है, वो कौन सा है?
डीडी।
डीडी ज्यादा सुरक्षित है। डीडी बच्चों इसलिए ज्यादा सुरक्षित है क्योंकि कभी भी किसी को जब डीडी देनी होती है तो डीडी पहले कैश करा ली जाती है, यूँ कहिए पहले उसका पेमेंट करना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों को अगर किसी गवर्नमेंट सर्विस को फीस पे करनी है, अपनी यूनिवर्सिटी या अपने कॉलेज की फीस देनी है, तो वो लोग आपसे चेक्स की जगह डीडी लेंगे। आपको उनके नाम से यहाँ पे एक डीडी बनानी पड़ेगी। उसके लिए आप बैंक जाएँगे, डीडी का फॉर्म भरेंगे और वहाँ पर आप लोगों को ये डीडी में जिसके नाम से डीडी बनानी है वो कितने रुपए की बनानी है, ये सारी इंफॉर्मेशन भरकर आपको अपने बैंक काउंटर पे देनी होगी। वो आपको डीडी बना के देंगे और फिर इस डीडी के लिए वो आपसे पैसे पहले ले लेंगे। डीडी में कुछ पैसा एक्स्ट्रा कमीशन के रूप में देना पड़ता है। मान लीजिए आपकी हज़ार रुपए की डीडी है तो हज़ार प्लस कुछ बैंक तीस रुपए लेते हैं, कुछ बैंक चालीस रुपए लेते हैं। तो ये जो बैंक चार्जेस हैं ये आपको एक्स्ट्रा पे करने होते हैं अपनी जेब से।
अब इस डीडी को बन जाने के बाद ये डीडी ले जाकर उस पर्टिकुलर पर्सन को आप दे देंगे, वो जाकर अपने बैंक काउंटर में जैसे चेक लगाते हैं वैसे डीडी लगा देगा और वो तुरंत कैश हो जाएगी, इसमें टाइम नहीं लगता। लेकिन चेक में ऐसा नहीं होता। चेक में आप लोगों को कभी बैंक जाने की जरूरत नहीं, जिस पार्टी के नाम से चेक चाहिए उस पार्टी का नाम लिख देते हैं, रुपए लिख देते हैं, साइन करके दे देते हैं। अब ये पार्टी अपने खाते में जाकर ये चेक लगाती है, तब तक आपका पैसा ट्रांसफर नहीं होता है। <coughs> सॉरी, जब ये चेक लगा लेती है उसके बाद वो चेक क्लियर होने के लिए उसके बैंक से आपके बैंक में आता है और तब जाके ये क्लियर होता है। कभी कभार इसमें तीन दिन लग जाते हैं, अगर स्टेट के बाहर का चेक है तो कभी कभार सात दिन भी लग जाते हैं। लेकिन इस बीच अगर आपके खाते में पैसा नहीं है तो ये चेक कैश नहीं होता और उस केस में हम लोग क्या कहते हैं, चेक बाउंस हो गया। तो ये एक चीज ध्यान रखिएगा कि चेक बाउंस होने के ऑप्शंस होते हैं, डीडी सेफ होता है, डीडी कभी बाउंस नहीं हो सकता। क्लियर? कोई बता सकता है चेक के साइड में ये दो लाइनें खींची जाती हैं, इससे क्या फायदा है?
क्रॉस चेक हो जाता है सर इससे मतलब कि जिस पर्सन के लिए बनाया वही निकाल सकता है।
हाँ, अकाउंट पे ही हो जाता है। इसका मतलब है कि आपने यहाँ राकेश लिख दिया है, ब्रैकेट में अगर उसका अकाउंट नंबर डाल दिया तो सिर्फ उसी अकाउंट में ही ये पैसा क्रेडिट होगा, कोई दूसरा राकेश या दूसरा आदमी इसको यूज नहीं कर सकता। क्लियर? अगर ये आप क्रॉस नहीं लगाते और बेरर दे देते हैं चेक, तो उससे क्या होता है कि अगर कोई भी आदमी बैंक जाता है तो वो अपने आप को प्रूफ कर देता है कि ये मैं राकेश हूँ, आईडी कार्ड या कैसे भी, तो वो उसके पास पैसा कैश कर दिया जाता है। इसलिए सेफेस्ट तरीका है कि आप साइड में क्रॉस लगाएं। तो ये तो हो गया आपका बैंक एंड डीडीज के बारे में। कुछ और भी है करेंसीज को लेकर ध्यान से देख लीजिए, ये छोटे-छोटे हैं। जो इंडियन करेंसीज है, इंडियन करेंसी में एक रुपए का कॉइन है, एक रुपए का नोट है, दस रुपए का है। इसमें जो ध्यान देने वाली चीज है कि ten rupees and above note is sign by the governance of reserve bank. जो दस रुपए या उसके ऊपर के नोट है वो रिजर्व बैंक के गवर्नर से साइन होते हैं, जबकि एक रुपए का नोट जो है वो secretary ministry of finance sign करता है। ध्यान रखिएगा, ये गवर्नर नहीं साइन करता, ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस साइन करता है। और जो कॉइन्स होते हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिए जाते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा आप लोग कि कौन किसका क्या साइन करता है। दस रुपए के ऊपर के नोट आरबीआई का गवर्नर करता है, देखा होगा आपने नोट पे लिखा भी रहता है। उसके बाद जो दस रुपए के नीचे एक रुपए का नोट है उसे आप मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस साइन करता है। उसके बाद बच्चों कुछ और भी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो कि आप लोगों की इससे जुड़ी हुई हैं, जैसे कि आप लोगों को पीओएस मशीन, कोई जानता है पीओएस मशीन क्या होती है? ये भी बैंक प्रोवाइड करते हैं।
Point of sale sir.
Point of sale,
और एक पीओपी होती है पॉइंट ऑफ परचेज।
पीओ, हाँ, पीओ, पीओएस जो है पॉइंट ऑफ सेल, जब कभी आप लोग कहीं शॉपिंग करने जाते हैं, आप लोग कभी भी कहीं पर मान लीजिए पेट्रोल भरवाते हैं या कहीं पे भी, तो उसके पास एक स्वैप मशीन लगी रहती है। आप अपना एटीएम का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड आप वहाँ पे स्वैप कर सकते हैं, आपके अकाउंट से पैसा ऑटोमेटिकली कट जाता है। इस चीज़ को हम लोग पॉइंट ऑफ सेल के थ्रू करते हैं, यानी पीओएस मशीन बनाकर आप लोग कैशलेस ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो पीओएस एक प्रकार की एक मशीन सिस्टम है जिससे आप लोग एटीएम के थ्रू पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। क्लियर? कुछ और भी चैनल्स हैं, इनको ध्यानपूर्वक देख लीजिए। इस पार्ट से 100% क्वेश्चन आता है। Net banking, internet banking, mobile banking, NEFT, RTGS and mobile wallets. Mobile wallet से क्वेश्चंस बनते हैं। मेरे को बताइए, मैं आपसे अभी एक सिंपल सा एक जनरल क्वेश्चन पूछ रहा हूं। पहला question mobile banking, internet banking और एक होता है एसएमएस बैंकिंग। क्लियर? एक और ये भी है, मोबाइल बैंकिंग हो गया, इंटरनेट हो गया, एसएमएस बैंकिंग हो गया, और एक और आ गया है आजकल इंडिया में वीडियो बैंकिंग्स। ये चार में से कोई डिफरेंस बता सकता है चारों चीजें क्या क्या हैं? किसी कोई यूज करता है? नेट बैंकिंग तो आप काफी लोग यूज भी करते होंगे।
सर मोबाइल बैंकिंग फोन करना पड़ता है।
मोबाइल बैंकिंग में फोन करना पड़ता है, गलत, ऐसा नहीं है। हम्म।
सर एसएमएस बैंकिंग जो होती है ना उसमें आपको एक सर्टेन कोड मिल जाता है, उस पर आप डायल करके अपना बैलेंस वैलेंस ये जान सकते हैं।
बिल्कुल सही है। हम लोगों के पास एक, हाँ, एसएमएस बैंकिंग पहले समझ लीजिए क्या है। एसएमएस बैंकिंग एक ऐसा मेथड बनाया गया है कि यदि आपके पास मल्टीमीडिया फोन नहीं है उस केस में भी आप लोग बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आपको यूएसएसडी कोड दे दिए जाते हैं, दिखा देते हैं आपको, आप लोगों ने कई बच्चों ने देखे भी होंगे। एक सेकेंड। तो इन यूएसएसडी कोड्स का एक बेनिफिट ये मिलता है कि आप लोगों को बस वो कोड फॉलो करते रहिए और आप लोगों को, हाँ, आपका जो रजिस्टर्ड सिम है वो उसी में लगा होना चाहिए, तभी ये काम करेंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूं। और, अ, फाइनेंशियल फ्यूचर स्किल्स, एक सेकेंड, ये आपके एम वन वाले पेपर में भी आ गया है आज की डेट में, तो आपको उस पर भी मिल जाएगा। ओके, ये कुछ इस तरीके के बैंक्स के कोड्स रहते हैं, ऐसे आपने शायद कभी देखे हों इस तरीके के। स्टार नाइन नाइन हैश दबाइए तो आपके सामने कोड आएगा और यूएसएसडी कोड्स हैं। इनके बाद फिर एक अगला कोड आएगा, फिर वो दबाइए, वन मिनी स्टेटमेंट चाहिए तो वन दबा के मैसेज करिए। इस तरह के कोड्स रहते हैं। तो ये विदाउट मल्टीमीडिया फ़ोन पर भी आप लोग काम कर सकते हैं और ये एक बेन-, एक आसान तरीका है। तो ये है आप लोगों का एसएमएस के थ्रू फॉरवर्ड करने वाला। बेसिकली इसे एसएमएस कहना गलत होगा, लेकिन लोग इसे यूज़ करते हैं क्योंकि हम लोग इसमें नॉन मल्टीमीडिया फ़ोन पर मैसेज ट्रांजैक्शन के थ्रू काम करते हैं। क्लियर? इसको हम लोग आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम AEPS याद रखिएगा, ये फुल फॉर्म में पूछा जाता है, इनका इस्तेमाल करते हैं। ये है आप लोगों का एसएमएस फैक्टर या यूँ कहिए नॉन मल्टीमीडिया फोन के उसमें काम करना, Aadhaar enable payment system. Clear. इसका इस्तेमाल आजकल एक बहुत सारे गांव देहात में भी होने लगा है, जहां पर एक स्कैनर लगा हुआ रहता है। आप लोगों ने देखा होगा थंब इंप्रेशन के लिए, उस स्कैनर में जाइए, उसमें अंगूठा रखिए और उसके बाद आधार नंबर पंच करिए, और वो जो छोटी-मोटी दुकानें हैं वहीं से आप लोग अपना छोटा-मोटा माइक्रो एटीएम की तरह इस्तेमाल में कर सकते हैं। बीसी का मतलब होता है बिजनेस करस्पॉन्डेंस। छोटे-मोटे दुकानदार जो बैंक के लिए बिजनेस इकट्ठा करते हैं, कहीं-कहीं गांव देहात में आपने याद देखा होगा रूरल एरियाज में छोटे-मोटे लोग बना लेते हैं, उनको पाँच हज़ार रुपये सिक्योरिटी जमा करनी होती है, बैंक वाले अपनी एक छोटी सी ब्रांच उसको दे देते हैं और वो अपना पाँच हज़ार रुपये तक का ट्रांजेक्शन उसमें करता रहता है। तो ये आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम के अंतर्गत आता है। क्लियर। चलिए, तो मैंने आपको एसएमएस बैंकिंग के बारे में बताया। नेक्स्ट मेरे को बताइए, नेट बैंकिंग सभी लोग जानते हैं?
सर एसएमएस बैंकिंग इस ऐसे भी तो हो सकता है अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर हो तो उसमें भी पता कर सकते हैं ना।
हाँ हाँ, वही तो मैं बता रहा हूँ। जिसके पास मोबाइल नंबर है तो वो मोबाइल में ही अपना करके सेंड कर दीजिए, सबके कोड हैं स्टार नाइन नाइन हैश या समथिंग समथिंग करके आप कर पाएंगे। और जिनके पास मान लीजिए कोई एक सीनियर सिटीजन है और उसको पैसा विड्रॉ करना है, तो पैसा तो मोबाइल से विड्रॉ नहीं हो सकता, बिकॉज वो आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, आप मैसेज से देख सकते हैं। पैसा कैसे विड्रॉ करेंगे, तो उनके लिए बनाया गया है वही आधार एनेबल पेमेंट। तो आप आधार एनेबल का लाइए एक फोटो दिखा दे तो आपके दिमाग में रहेगा। उसमें क्या रहता है, आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम, ये रहा। इसमें क्या होता है, आपको कुछ नहीं करना, एक इस तरीके का एक फिंगरप्रिंट इंप्रेशन मशीन लगी रहती है, बहुत सारे छोटे-मोटे घरों में लगवा लेते हैं लोग या शॉप्स में लगवा लेते हैं, और उस पर बस आपको जाना है, वहां पर अपना फिंगरप्रिंट प्रेस करना है, वही जो भी आपका आधार कार्ड में है, और उसके साथ-साथ फिर आपको अपना आधार नंबर और डिटेल देने, उनका एक सॉफ्टवेयर बना होता है और वो सॉफ्टवेयर के आधार पर वो आपका फंड ट्रांसफर भी कर सकते हैं, उनकी स्क्रीन पे आने लगता है, पैसा भी निकाल सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो इसे कहते हैं Aadhaar enabled payment system, AEPS, ध्यान रखिएगा। उसके बाद मोबाइल बैंकिंग के चलिए बारे में बताइए कोई।
ये इंटरनेट बैंकिंग का ही मतलब एक छोटा क्रिस्प फॉर्म है, मतलब जो इंटरनेट बैंकिंग नहीं यूज़ करना चाहते वो मोबाइल बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं।
अब अगर आपके पास स्मार्टफोन है, आपके पास प्ले स्टोर या फिर आपके पास, हाँ प्ले स्टोर हो या फिर आप लोग मान लीजिए कि एप्पल स्टोर है आपके पास, तो उसके लिए आपको बैंक के ऐप्स दिए हैं। तो आप लोग जैसे एक्सिस बैंक आपने खोल लिया यहाँ पर, ठीक, आपका मान लीजिए एक्सिस बैंक में अकाउंट है, तो आपने एक्सिस बैंक खोल लिया और आपने ये ऐप इंस्टॉल कर लिया।
जब ये ऐप इंस्टॉल कर लेंगे आप लोग तो ऐप इंस्टॉल होने के बाद ये आपकी स्क्रीन पर कुछ फर्दर इस तरीके से स्क्रीन पर आपके सामने ये देखा होगा, स्क्रीन पर ही आप लोगों को पहले अपना आईडी क्रिएट करना होता है, फिर इसी में अकाउंट ट्रांसफ़र, पैसा बैलेंस, एनईएफटी ये सब होता है। आपने देखा होगा केबीसी वगैरह में दिखाते हैं अमिताभ बच्चन ने तुरंत पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। वो वैसे होता तो फेक है, लेकिन तरीका उनको प्रोवोक करने के लिए किया गया है कि आप इस तरीके से अपना बैलेंस देख सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो मैक्सिमम काम आपका मोबाइल के थ्रू ही हो जाता है और सिक्योर भी रहता है, बिकॉज बाकायदा सब ओटीपी वगैरह सब कुछ वैसा ही रहता है। तो, तो ये हो गया आपका मोबाइल बैंकिंग। नेट बैंकिंग का सीन ये है कि नेट बैंकिंग में आपको बैंक जाना होता है और बैंक जाने के बाद आप वहाँ पर अप्लाई करते हैं एक फॉर्म जिसमें लिखा रहता है नेट बैंकिंग की फैसिलिटीज़। नेट बैंकिंग का फॉर्म जब आपको मिल जाता है तो नेट बैंकिंग वाले या नेट बैंकिंग का आपको एक यूज़र नेम पासवर्ड प्रोवाइड करते हैं। नॉर्मली यूज़र नेम आपका कस्टमर आईडी ही होता है, पासवर्ड आपको बैंक देता है। उसके बाद आप लोग जिस भी बैंक में हैं, जैसे मान लीजिए आप बैंक ऑफ बड़ौदा में हैं, तो आप लिखते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की नेट बैंकिंग और वहाँ से आप अपनी साइट खोलते हैं। इधर पर आपसे रिटेल यूज़र और कॉर्पोरेट यूज़र माँगता है। रिटेल यूज़र यानी कि आप जो घर में हैं जिनका सेविंग अकाउंट है, जो करंट अकाउंट यूज़ करते हैं वो कॉर्पोरेट यूज़र में चले जाते हैं। तो रिटेल यूज़र पे जाते हैं, आपको जो बैंक वाले ने पूरा जो दिया होता है कस्टमर आईडी वगैरह वो डाल के लॉगिन करते हैं और लीजिए आपका पूरा बैंक आपकी स्क्रीन पर आ जाता है। अब आप इसकी मदद से पैसा ट्रांसफ़र, वही सारी चीज़ें जो आप लोग मोबाइल बैंकिंग में कर रहे थे अब बड़ी स्क्रीन पर आप लोग सामने कर सकते हैं। मेन फीचर वही होता है सब कुछ। इसमें कई सारी अच्छी चीज़ें दी रहती हैं। मैं आपको बता दूं, मोबाइल बैंकिंग तो चलो अपनी जगह है ही, आज के डेट में वो भी बहुत अपग्रेड हो गया है, लेकिन नेट बैंकिंग जो है उसमें आप पैसे निकालने को छोड़कर, मतलब पैसा विड्रॉ करने की जगह वो तो आप एटीएम से कर सकते हैं, उसको छोड़कर जो मैक्सिमम चीज़ें हैं वो सब आप लोगों को मोबाइल फैसिलिटीज़ में अवेलेबल रहती है। आप लोग नॉर्मली पैसा बैंक जाते क्यों हैं, उसके कई सारे फैक्टर्स हैं। बैंक इसलिए आप जाते हैं बिकॉज बैंक में आपको सबसे पहला काम पैसा विड्रॉ करना है, वो तो आप एटीएम से कर रहे हैं। पैसा डिपॉजिट करना है तो उसके लिए भी आजकल एटीएम है, लेकिन हर घर के पास वो एटीएम नहीं होगा जहाँ डिपॉजिट करने की फैसिलिटीज़ होगी, तो आपको बैंक जाना है। अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो ये चीज़ पॉसिबल है, आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना नेट बैंकिंग से ही कर सकते हैं। अगर आपको कोई रिचार्ज करना है, भले वो टेलीविज़न का हो, फ़ोन का हो, किसी का भी, वो भी सब इसी से हो जाएगा। आपको अगर डीडी बनवानी है तो भी इसी से बन जाएगी। इनफैक्ट अगर आपको चेकबुक ख़त्म हो गई है, उसकी रिक्वेस्ट देनी है तो वो भी इसी से हो जाएगी। इनफैक्ट अगर आप लोगों को कोई फॉर्म फॉरवर्ड करना है, कोई एप्लीकेशन देनी है तो वो भी इसी से हो जाएगा। एसबीआई जैसे बड़े अच्छे बैंक्स हैं जिनमें आप अपना मोबाइल नंबर भी चेंज कर सकते हैं, मोबाइल भी चेंज हो जाता है। यहाँ तक कि आपको गैप्स की सब्सिडी जो होती है, जो कि आप लोगों की आ, आ, कह सकते हैं कि गवर्नमेंट सब्सिडीज़ हैं, उसके लिए भी आप लोगों को आजकल सब्सिडी के लिए भी आजकल आप बैंक जाते होंगे जिसमें कि आपको अपना आधार नंबर वगैरह सब पंच करना होता है, वो भी यहीं से हो जाती है।
तो आप देख रहे होंगे यहाँ तक कि एफडी बनाना, एफडी तोड़ना, आरडी बनाना, आरडी तोड़ना या ब्रेक करना, सारा काम आप लोगों के नेट बैंकिंग से पॉसिबल है। आप लॉकर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, लोन की किश्त भी ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। और बाकी तो आप लोग जब कभी कोई शॉपिंग करते हैं तो शॉपिंग करने के साथ साथ आप उसकी पेमेंट तो नेट बैंकिंग से दे ही सकते हैं। रेलवे टिकट्स, टैक्सेस, डोनेशन देना, इनकम टैक्स की इंक्वायरीज करना, इनकम टैक्स पे करना, अदर टैक्सेस पे करना, जीएसटी पे करना, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना, सभी कुछ पॉसिबल हो जाता है। तो मैंने ये देखा है, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी देख यूज़ किया है कि अगर आप मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो आपका बहुत टाइम सेव होता है, बहुत समय बचता है। अब मुझे बताइए, तो मैंने आपको मोबाइल बैंकिंग बता दी, नेट बैंकिंग आप लोगों ने देख ली और साथ ही साथ एसएमएस के बारे में भी जान लिया। किसी ने वीडियो बैंकिंग्स के बारे में सुना है?
No sir.
वीडियो बैंकिंग्स अब धीरे-धीरे प्रचलन में आ गया। यस,
सर ये शायद ऐसा हो सकता है कि वीडियो ना सामने वीडियो कॉल करके उनका अकाउंट खोलना वगैरह ये सब।
बिल्कुल सही है। वीडियो बैंकिंग्स अभी इंडिया में कुछ ही बैंक्स ने शुरू की है, जिसमें कि एक हो गया आपका एक्सिस बैंक जिसने अभी ये शुरू की है, और एक प्रीमियम कस्टमर्स होते हैं एसबीआई के, इंडस बैंक ने भी शुरू कर दी है। प्रीमियम कस्टमर्स होते हैं एसबीआई के और आईसीआईसी के, उनके लिए उन्होंने शुरू किया। प्रीमियम कस्टमर क्या होते हैं भाई? बोलेंगे आप तो कस्टमर तो कस्टमर हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए आईसीआईसी की ये वीडियो बैंकिंग है, तो इनमें क्या होता है, मान लीजिए कि आप बहुत बहुत ज़्यादा ही फाइनेंशियली साउंड हैं। फाइनेंशियली साउंड मतलब आप बहुत बड़े अमीर हैं और आप इतने अमीर हैं कि आपको बैंक जाने का मतलब नहीं बनता। तो हम चाहते हैं कि बैंक जो है वो हमारा काम सारा करे। तो आजकल बैंकों ने प्रीमियम कस्टमर्स के लिए बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ दे रखी हैं। उन्होंने दे रखा है कि आप बड़े अमीर आदमी हैं या फिर आप बहुत बिजी आदमी हैं तो आप बैंक नहीं आ सकते, तो बैंक आपके घर आ जाएगा। उसके लिए उन लोगों ने ट्रांजेक्शन्स दे रखते होते हैं कि दिन में एक बार या वीक में दो बार या तीन बार, जिस हिसाब से आपकी बैंक की फैसिलिटीज़ है। बैंक ने आपसे कहा कि ठीक है, हम महीने में दो बार या पांच बार आएंगे आपके यहाँ, आपको पैसा जमा निकालना जो भी करना है आप हमें बता दीजिए, वरना फ़ोन पे आप बोल दीजिए कि हमें पैसा जमा करना है, चेक डिपॉजिट करना है, चाहे पैसा निकालना है, डीडी बनवानी है, वो सब हम आपके घर आके कर देंगे। बहुत सारी जगह पे ऐसा भी होता है, आदमी को वीडियो बैंकिंग मिल जाती है तो वीडियो बैंकिंग में वो लॉगिन करता है तो वर्चुअल कॉल में आ जाता है, जैसे आप लोग व्हाट्सअप कॉल करते हैं वैसे ही सामने face to face customer care खुल जाता है। अब आप उससे वॉइस से और वीडियो से बात कर सकते हैं और उससे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मेरे को पैसा ट्रांसफ़र करना है, मेरे इस अकाउंट में एफडी बना दीजिए, और वो आपका वीडियो ही सारे कमांड्स लेता चला जाता है और उसके बाद तुरंत मैसेज आ जाता है कि आपकी एफडी बन गई है।
तो ये भी एक अच्छा है ऑप्शन, बढ़िया है। तो कई कॉरपोरेट लोग इसका इस्तेमाल करते हैं और ये एक अगला नेक्स्ट जेन के लिए बढ़िया बनाया हुआ ऑप्शन है। बैंक को बेनिफिट क्या मिलता है? बैंक के यहाँ रश नहीं होता, कस्टमर्स भीड़ नहीं लगाते हैं। अब क्योंकि प्रीमियम कस्टमर्स हैं तो उनको प्रीमियम सुविधा तो देनी ही है। भाई आप आम आदमी जाके चार हज़ार दस हज़ार से अकाउंट खुलवाता है, प्रीमियम कस्टमर अकाउंट जो आईसीआईसीआई का है वो एक करोड़ से खुलता है, तो एक करोड़ वाले को वो पकड़ेगा या फिर दस दस हज़ार वाले को पचास पकड़ेगा? जाहिर है कि वो एक करोड़ वाले पे ज़्यादा ध्यान देंगे। तो उनको ये सारी सुविधाएं प्रोवाइड की जाती हैं। तो बढ़िया फैसिलिटीज़ हैं उनके लिए, ये सारा ऑप्शंस दिए रहता है। तो वीडियो बैंकिंग भी अब धीरे धीरे करके इंडिया में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है।
Sir phone banking sir sir phone banking में सर एसएमएस करना होता है।
फ़ोन बैंकिंग कह लीजिए या मोबाइल बैंकिंग कह लीजिए, एक ही चीज़ है। फ़ोन का हो या मोबाइल का हो तो बात तो एक ही होगी ना। ओके, अब मुझे बताइए आप लोग मोबाइल वॉलेट्स के बारे में।
पेटीएम फ़ोन पे गूगल पे।
बिल्कुल, कितने सारे मोबाइल वॉलेट्स हैं। ये वॉलेट्स जो हैं ये एक वर्चुअल मनी रखते हैं आपके पास, मोबाइल वॉलेट्स, और इनका काम आपके पास अगर पैसा नहीं भी है या आपके पास अकाउंट नहीं भी है तो आप मोबाइल वॉलेट्स खुलवा लीजिए। जैसे कि आपने गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम ये कर लिया। अब मान लीजिए कि आपके पास पैसा नहीं है तो आपने अपने भैया से या फादर या किसी से कह दिया कि हमें पैसा ट्रांसफ़र कर दो, हम यूज़ कर लेंगे, तो उन्होंने आपके मोबाइल वॉलेट में गूगल कर दिया या पेटीएम में डाल दिया। अब उससे फिर आप लोग यूज़ कर सकते हैं, अपना पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कहीं शॉपिंग करने गए या कुछ आपने खाया पिया तो आपने ऑनलाइन पेमेंट कर दी। तो इसका एक बेनिफिट क्या हो जाता है, आपके पास अपना अकाउंट भी है तो भी बहुत अच्छी चीज़ है, उसे लिंक कर दीजिए, और अगर नहीं भी है अकाउंट तो आप किसी दूसरे के अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र करवा लीजिए। तो बेनिफिट ये हो जाता है कि ये वर्चुअल रूप में आपके पास पैसा रहता है और ये सिक्योर भी है, क्योंकि अगर आपका वॉलेट गिर गया, मान लीजिए उसमें पाँच पाँच सौ के दो नोट थे तो तो वो वापस आएंगे नहीं, लेकिन अगर आपका फ़ोन गिर गया तो कोई बात नहीं, आपने दूसरा फ़ोन लिया और उसमें आपने वॉलेट इंस्टॉल कर लिया, उसमें फ़ोन पे इंस्टॉल कर लिया, पैसा तो आपका थोड़ी गिरा, पैसा तो आपके पास वहाँ पे जो आपका रिचार्ज में पड़ा था वो यहाँ पे आ गया। तो ये एक सिक्योर ऑप्शन रहता है मोबाइल वॉलेट्स। लेकिन इसको सिक्योरिटी, सिक्योर का मतलब इस तरह का सिक्योर तो है कि फिजिकली चोरी नहीं हो सकता या कहीं कोई क्रैश नहीं होता, लेकिन एक तरह से एक अलग ही अनसिक्योरिटी इसमें चालू हो जाती है और वो है आप लोगों की हैकिंग और ग्रे मार्केट की। लोग आपको कंफ्यूज करते हैं, बहुत सारे केसेस ऐसे आते हैं जिसमें बिकॉज बैंक अकाउंट से पैसा निकालना मुश्किल है, नेट बैंकिंग से पैसा निकालना बहुत मुश्किल है, वॉलेट से पैसा निकालना बहुत आसान है, क्योंकि आप गूगल पे करते क्या से हैं, बस सिंपल आप लोगों को एक पिन ही तो डालनी होती है, गूगल पे हो गया।
पैसा गया। तो ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं, तो इसीलिए आप लोगों को बहुत सारी जगह पर आप लोगों को ये बताया जाता है कि इसको बहुत सिक्योर रखिए, बहुत ध्यान रखिए, और इसके बहुत सारे ट्रिक्स हैं। लोगों को वॉलेट में फेक करना भी बहुत आसान है। भाई अगर आप कहीं बैंक, मान लीजिए कि आज की डेट में कोई करप्ट पर्सन है, कोई इस तरह का गलत यूज़ कर रहा है, तो उसको किसी से पैसा मंगाना है तो पैसा तो वो तभी मंगा पाएगा जब उसके पास बैंक अकाउंट या वॉलेट होगा। अब अगर आप बैंक अकाउंट खोलते हैं, मान लीजिए कोई रॉबरर है या कोई इस तरह का आदमी है, तो वो भी अपना बैंक अकाउंट खोलेगा तो केवाईसी उसको भी देनी पड़ेगी। तो केवाईसी अगर वो देता है और किसी से फेक पैसा ट्रांसफ़र करता है तो वो तो पकड़ में आएगा कि इस आदमी ने केवाईसी दी है, इसका ये एड्रेस है, इसका ये पासपोर्ट नंबर है, या ये आधार नंबर है वगैरह वगैरह। आज तो आधार कार्ड आजकल मैंडेटरी हो, तो उसके पकड़े जाने के चांसेस ज़्यादा है। लेकिन वॉलेट में ये सब झाम ताम नहीं होता, वॉलेट में केवाईसी वाईसी का नहीं है, तो कोई भी आदमी वॉलेट बना लेता है। अब पेटीएम आपने इंस्टॉल किया, आपने वॉलेट बना लिया, मिनी केवाईसी डाल दी, पाँच हज़ार रुपये तक के ट्रांजेक्शन हो गए। और किसी दो आदमी को उल्लू बनाकर आपने हज़ार हज़ार के दो ट्रांजेक्शन किए, वॉलेट उठा के डिलीट मार दिया, सिम फेंक दी, नया सिम इंस्टॉल कर लिया, नया वॉलेट हो गया। तो ये सब बहुत होता है। और इसका पैसा कैश तो वो लोग निकालते नहीं है, वो लोग क्या करते हैं, शॉपिंग वॉपिंग इस तरह काम के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि वॉलेट से आप कैश तो निकाल नहीं सकते। आप किसी ना किसी को शॉपिंग कर सकते हैं, किसी के पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं अकाउंट्स में, तो अकाउंट में वो जानबूझ के इसलिए नहीं करते क्योंकि वो पकड़ में आ जाएगा, इसीलिए वो लोग हमेशा शॉपिंग ही करते हैं। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा सिक्योर रखनी पड़ती है।
पैसा निकलता नहीं है।
वॉलेट से कैश नहीं निकलता, वॉलेट से आपको किसी अकाउंट में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, फिर उस अकाउंट से आप कैश निकाल सकते हैं। क्लियर? तो ये वॉलेट का सीन है। तो वॉलेट अच्छा भी है, लेकिन मैं आप सभी को सजेस्ट करूँगा कि वॉलेट में थोड़ा ही पैसा रखिए, ज़्यादा ना रखिए। और वॉलेट में उल्लू बनाने वाले बहुत लोग मिलते हैं, बहुत सारे आपको नई नई स्कीमें समझाएँगे।
अरे कैशबैक वाली कर।
नेक्स्ट है आपके पास एनईएफटी और आरटीजीएस, ये जरूर पढ़ लीजिएगा। चलिए बताइए ये क्या होता है, एनईएफटी एंड आरटीजीएस।
सर आरटीजीएस जो होती है ना सर, जैसे दो लाख से ऊपर होती है और जैसे आपने करवाई तो उसी टाइम पहुँच जाती है, और एनईएफटी चौबीस से अड़तालीस घंटे लेती है और ये दो लाख से नीचे होती है।
बिल्कुल सही है। अब मैं आपको पूरा बता देता हूँ एनईएफटी और आरटीजीएस, मैं आपको दिखा भी देता हूँ एनईएफटी एंड आरटीजीएस। और ये मैं आपको आईसीआईसीआई बैंक की साइट से दिखाता हूँ, उनके पास ये रियल फॉर्म्स में बना हुआ है। इससे जुड़े हुए कई सारी चीज़ें आती हैं। वैसे तो गवर्नमेंट ने अब इसके ट्रांजेक्शन्स फ्री कर दिए हैं। देखिए ये है आपके सामने एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस, ये तीनों चीज़ें याद रखिए, NEFT, RTGS and I F, IMPS. NEFT का फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। ये चौबीसों घंटे सातों दिन होती हैं।
मतलब कि ये इस, पहले ये क्या होता था, ऐसा नहीं होता था, पहले इनका टाइमिंग था, फिर गवर्नमेंट ने इसको क्या किया, हमेशा मतलब चौबीसों घंटे कर दिया कि आप इसे कभी भी कर सकते हैं। इसकी एक लिमिट है बच्चों एनईएफटी की, और वो लिमिट है कि आप एनईएफटी और आरटीजीएस में देख रहे होंगे, ये आरटीजीएस और इसकी लिमिट है कि दो लाख मिनिमम और दस लाख मैक्सिमम है। आरटीजीएस के लिए बता रहे हैं इसकी, और मंडे से सैटरडे के बीच में ही होगी आरटीजीएस, संडे को छुट्टियों में नहीं होती है। अब सेकंड एंड फोर्थ सैटरडे को छुट्टी रहती है तो वो नहीं होगी। आईएमपीएस में आप देख रहे हैं, आईएमपीएस में आप मैक्सिमम दो लाख रुपए तक कर सकते हैं। आईएमपीएस मतलब इमीडिएट पेमेंट, तुरंत पेमेंट होती है, ये भी सातों दिन होती है, चौबीसों घंटे होती है, और मिनिमम एक रुपये मैक्सिमम दो लाख रुपए कर सकते हैं अगर आपके अकाउंट और आईएफएससी कोड में कर रहे हैं। अगर किसी के उसमें मोबाइल में ट्रांसफर कर रहे हैं तो दस हज़ार रुपये उसकी मैक्सिमम लिमिट है। अगर इंटरनेट से कर रहे हैं तो उसमें भी वही ऑप्शन है। इसका मतलब समझते हैं एमएमआईडी और इन दोनों में क्या डिफरेंस हुआ? डिफरेंस का मतलब है, हाँ, जैसे गूगल पे से आप किसी के अकाउंट में भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं और गूगल पे से आप किसी के फ़ोन में भी ऐसा कर सकते हैं। तो फ़ोन में पैसा ट्रांसफर करने की मैक्सिमम लिमिट कितनी है इसमें? दस हज़ार रुपये। क्लियर? ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस हैं, अभी आपको जब सॉल्व कराएंगे तो आपको समझ आ जाएगा। एनईएफटी में दिया हुआ है, एनईएफटी में एक रुपये से लेकर आप लोगों का दिया हुआ है कि इतने समय से इतने समय के बीच में करेंगे तो दो लाख रुपए तक का आप ट्रांसफर कर सकते हैं। हाँ, कुछ लोग कस्टमर्स के लिए दस से पच्चीस लाख तक है, based on the customer segment. मैंने बताया था ना प्रीमियम कस्टमर्स वगैरह। तो ये चीज़ें देखनी है। अब आप लोगों के लिए आरटीजीएस के पैसे फ्री कर दिए गए हैं, बहुत सारी जगह पे आरटीजीएस के फीसेस नहीं लगती हैं। आईएमपीएस के भी पैसे फ्री कर दिए गए हैं, आप लोग फ़ोन से फ़ोन ट्रांसफ़र करते हैं, लेकिन कुछ केसेस में बैंक वगैरह में करते हैं तो वो चार्जेस लगते हैं। मोदी जी ने अभी ये किया था कि बीच में हुआ था कि कोविड के पहले जब कोविड शुरू हुआ था तो उस समय कहा था कि ये सारे ट्रांजेक्शन्स जो हैं, जो आपके पैसे लग रहे हैं, ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट होने चाहिए कोविड में। तो बैंकों ने इस पर ध्यान नहीं दिया, बैंकों ने कहा था, बैंकों ने अपना वैसे ही चार्जेस लेने लगे, लेकिन लास्ट मंथ पेपर में आया था कि जितने जितने जो जो चार्जेस लिए हैं पिछले पाँच महीने में वो सारे रिफंड होंगे। तो ये ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स के चार्जेस रिफंड करने हैं गवर्नमेंट को। क्लियर हो गया बच्चों सभी को, तीनों चीज़ें क्लियर? तो चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है प्रधानमंत्री जनधन योजना। चलिए आप लोग बताइए कौन क्या जानता है इसके बारे में, ये जितना लिखा है इसको ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। प्रधानमंत्री जनधन योजना ये 28 अगस्त 2014 को प्राइम मिनिस्टर ने शुरू की थी। इसका मेन मकसद था सभी ग्रामीण लोगों और जितने अर्बन लोगों हैं सभी के घर में अकाउंट्स हो। रुपए डेबिट कार्ड इसके साथ मिलता था जिसमें कि एक लाख का इनबिल्ड इंश्योरेंस होता है।
ये आप लोग जानते हैं? इनबिल्ड इंश्योरेंस का मतलब इसके लिए कुछ अलग से पेपर कार्रवाई नहीं करनी है। अगर आपके पास जनधन अकाउंट है और आपके पास रुपए कार्ड है तो आपको एक लाख रुपए अगर उस आदमी की कोई भी डेथ होती है एक्सीडेंट से, ये नहीं कि फांसी लगा के मर गया, वो एक्सीडेंट नहीं है। एक्सीडेंट मतलब कि ट्रक के नीचे आ जाना, आसमान से गिर जाना, सीढ़ी से फिसल जाना, बाथरूम में नहाते हुए गिर जाना, वो सब एक्सीडेंट है। और उसको मरना होगा, ऐसा नहीं कि हाथ पैर टूट गए और फ्रैक्चर लेके कि मोदी हमें एक लाख दो ना, बोलेगा मरो पहले, मरना ज़रूरी है उसको, तब एक लाख रुपए उसके फैमिली को मिलेगा। लेकिन इसमें एक चीज़ छुपी हुई है जो आम आदमी को नहीं पता रहता कि इसके लिए उन्होंने एक नॉर्म्स और भी दे दिए हैं, शायद से तीस
कैलामिटी वाला।
कि
सर कार्ड को सर अप्लाई करना पड़ता मतलब
हाँ तीस दिन के अंदर आपको कार्ड स्वैप होना चाहिए, कहीं ना कहीं यूज होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने लेके रख लिया है जेब में। अगर आप कार्ड यूज नहीं कर रहे, थर्टी डेज के अंदर वो यूज नहीं हुआ है, तो वो आपका इस केस में नहीं आता है। क्लियर?
नहीं मिलेगा।
उसको कहाँ मिलेगी? तुमने अकाउंट खोल लिया, जीरो बैलेंस पे खुल गया, रख लिया, जिंदगी में कभी ना कभी तो मरेंगे ही, एक लाख मिल जाएगा। बोलता ना ऐसा नहीं, कार्ड बीच बीच में पैसा निकालते रहो, जमा करते रहो, अकाउंट एक्टिव रखो। इसमें एक और अच्छी चीज दी गई थी, ओडी फैसिलिटीज पाँच हजार रुपए की। इसका मतलब समझते हैं कि जो लोगों ने जनधन अकाउंट खोला है और छह महीने तक उसको सुचारू रूप से रखा है, सिक्स मंथ बाद उसको पाँच हजार रुपये का ओडी फैसिलिटीज दे दी गई थी। यानी कि अगर उसके खाते में शून्य भी है तो भी वो पाँच हजार रुपये माइनस में निकाल सकता है। क्लियर? तो ये कुछ फायदे थे जनधन अकाउंट्स के। तो ये तो बढ़िया था, अच्छा भी है और लोग यूज़ भी कर रहे हैं, अभी भी बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। चलिए अब बात करते,
ओडी को सर क्या कहते हैं?
ओडी को कैश करा सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा ओडी पर अगर आपने, ओडी का मतलब ऐसा नहीं कि वो पाँच हज़ार रुपये मुफ्त के हैं, एक चौबीस घंटे बाद उससे ब्याज लगने लगता है, टू पॉइंट नाइन परसेंट ब्याज होता है मिनिमम ओडी का पर मंथ।
चौबीस घंटे बाद।
आपने पैसे निकाले और आपने कहा लाओ अगले दिन हम जमा कर दें, एक दिन का ब्याज लग जाएगा आपका।
ओ खतरनाक।
हाँ, तो फ्री में पैसा चाहिए क्या? लेकिन इसका फायदा भी है। फायदा क्या है देखो, अब एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए कि आप लोगों ने किसी बैंक से एक लाख रुपए अचानक आपको जरूरत पड़ी, बिजनेसमैन को बहुत जरूरत पड़ती है। बिजनेसमैन को मान लो कहीं अचानक स्टॉक के रेट कम हो गए, कोई सामान लेता है, मान लो कच्चा माल रेट कम आ गया, सस्ता हो गया, अब वो इकट्ठा भरना चाहता है स्टॉक, एक लाख रुपए उसको नहीं मिल रहा, तो एक लाख कहाँ से उधार ले, तुरंत कहाँ से लोन ले, तो उसने ओडी में ले लिया। और एक लाख रुपए की ओडी का मतलब समझिए उसने एक महीने ओडी यूज की, तो एक महीने का मतलब क्या हो गया, उसने उनतीस सौ रुपये ही तो उसका ब्याज दिया।
एक महीने बाद उसने चुका दिया अपना, तो एक लाख रुपए वो और तीन हजार लगभग ये, बस एक लाख तीन हजार में हो गया उसका काम खत्म। फिर वो एक लाख को कंज्यूम कर पा रहा है, तो उसका तो बेनिफिट हो गया ना। अगर वो दस ही दिन यूज करता है तो हजार ही रुपये में काम बन जाएगा। ऐसे वो किससे लेता उधार? और मार्केट में उधार लेने जाएगा तो आप लोग देखते होंगे मार्केट में लोग बीसी चलाते हैं, याद है?
देगा भी कोई नहीं।
तो बीसीस में क्या होता है, दस बारह ग्राहक या दस बारह दुकानदार मिलकर आपस में एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, सट्टा करते हैं, तो वो बड़ा महंगा जाता है। तो ये गवर्नमेंट ने एक फैसिलिटीज दे रखी है। इंश्योरेंस, बीमा, तो इंश्योरेंस के बारे में मेरे को बताइए किस चीज़ का इंश्योरेंस हो सकता है और किसका नहीं हो सकता। इंश्योरेंस सबका तो हो ही जाता है, जो आपको जैसे आप ट्रेवल हो गया, लाइफ हो गया, बिजनेस हो गया, कार है, मकान है, इंसान है, तो जो भी जीवित चीज़ें हैं हम और आप, इसका इंश्योरेंस कहलाता है लाइफ इंश्योरेंस। और जो निर्जीव चीज़ें हैं उनका इंश्योरेंस कहलाता है नॉन लाइफ इंश्योरेंस। अगर मान लो किसी के पास पेट है, एक डॉगी, कुत्ता या फिर यूं कहिए कोई कैट है, चूहा है, तो क्या उनका भी इंश्योरेंस हो जाएगा?
Yes sir.
नहीं।
हम्म? पता चला रास्ते में रोक दिया, पूछा अरे रजत, रजत तुम कहाँ जा रहे हो?
नॉन लाइफ
Sir market value.
<laughs> तो रजत से पूछा गया रजत कहाँ जा रहे हो, तो रजत ने कहा कुत्ते की किश्त जमा करने जा रहे हैं। <laughs> ऐसा तो नहीं होगा ना। लाइफ इंश्योरेंस में नहीं आते वो लोग, वो नॉन लाइफ इंश्योरेंस में आते हैं।
नहीं।
होता है इंश्योरेंस, उनका भी होगा, लेकिन उस इंश्योरेंस के जैसे आप लोग अभी नॉर्मल इंश्योरेंस कराते हैं तो इसमें आप किश्तें देते हैं और इंश्योरेंस मैच्योरिटी होने के बाद एंडोर्समेंट प्लान है तो आपको पैसा वापस मिलता है। नॉन लाइफ में ऐसा नहीं होता। आपने गाड़ी का एक साल का इंश्योरेंस कंपलसरी है, आपने कराया, भले ही वो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराया, लेकिन गाड़ी में कुछ हुआ नहीं तो ऐसा नहीं कि आप जाके इंश्योरेंस कंपनी से बोलेंगे लाओ मेरी किश्त वापस करो तीन हज़ार की, ना, वो वापस वापस नहीं होगी, अगले महीने अगले साल फिर कराइए आप। तो ये हाँ सेफ्टी के लिए।
ठीक है सर
और इसी में एक आता है थर्ड पार्टी इंश्योरेंस, सुना है किसी ने?
Yes sir.
ये क्या होता है? आप लोगों के घर में जितनी गाड़ियां होंगी उसमें जरूर होगा।
Sir ये क्लेमेबल नहीं होता, बस खाली पुलिस वालों से बचने के लिए होता है।
अच्छा तो ये ऐसा तो है, लेकिन इसका दूसरा है। एक होता है बच्चों फर्स्ट पार्टी कह लीजिए, या फिर कह सकते हैं कॉम्पिटिटिव इंश्योरेंस, ठीक है। फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस में क्या होता है, जो जिसकी गाड़ी है, जो पर्सन जिसका ओनर है उसको भी इंश्योरेंस होगा, वो पर्सन का भी इंश्योरेंस होगा, गाड़ी का भी इंश्योरेंस होगा। गाड़ी में कुछ हो जाता है तो उसका भी क्लेम मिलेगा, पर्सन का भी कुछ हो जाता है तो पर्सन को भी क्लेम होगा, यानी उसकी डेथ या एक्सीडेंट हो गया तो उसको भी मिलेगा। लेकिन थर्ड पार्टी में ऐसा नहीं होता। थर्ड पार्टी में आपने जिस आदमी को ठोका है उसके साथ जो कुछ हुआ है उसको मिलेगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा। <laughs> तो थर्ड पार्टी का मतलब तीसरी पार्टी। मान लो आप बाइक चलाते जा रहे थे और आप कोई भी ले लेते, मान लो आकाश अग्निहोत्री बाइक चलाते हुए जा रहे थे और बगल से उसकी क्लास की लड़की कोई गुजरी, आकाश ने स्टाइल मारते हुए दोनों हाथ छोड़ दिए और आगे जाके भड़ाम से भिड़ गया। सामने अंकित खड़ा था, अंकित के दोनों पैर तोड़ दिए उसने, ठीक, आंखें पलट गई अंकित को, अंकित झाग उगरने लगा।
यार सर।
तो आकाश पे अंकित ने केस कर दिया, लाओ दो लाख रुपए लाओ मेडिकल का खर्चा, तो वो थर्ड पार्टी के अंतर्गत क्लेम में जाएगा, इंश्योरेंस कंपनी उसके बिहाफ में देगी। अंकित का जो हो गया वो मतलब कि आकाश का जो हुआ उससे मतलब नहीं है। क्लियर? उसके बाद एक और बहुत ही बढ़िया इंश्योरेंस है, वो है सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स। ये ज़रूर जानना चाहिए और ये सबके पास होना भी चाहिए। इसमें तीन स्कीम्स आती हैं बच्चों, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा और अटल पेंशन योजना। आप सभी को मैं सजेस्ट करूंगा आपके घर में जो भी लोग इस एज बैरियर के अंदर हैं, इस स्कीम का ज़रूर फ़ायदा उठाइए। ये वर्ल्ड की सबसे चीपेस्ट इंश्योरेंस स्कीम है, वर्ल्ड की सबसे, कोई ऐसा देश नहीं है जहां पर इतनी सस्ता इंश्योरेंस होता हो। एग्जाम्पल, इनके लिए कुछ नहीं होना चाहिए, बस आप किसी भी बैंक में आपका एक खाता चल रहा हो बस, और आपकी उम्र इस एज रेंज में आए। मान लो कोई एक पर्सन है, उसका बैंक में, किसी भी बैंक में खाता है, वो बैंक में जाए, उनसे बोलिए हमें प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा करना है, या फिर आपके पास मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग है तो आप अभी भी कर सकते हैं तुरंत। आप सीधा वहां गए, उन्होंने फॉर्म भरवाया, बस काम, फॉर्म भी एक ही पन्ने का होता है, आपके खाते से बारह रुपए कट गए, हो गया इंश्योरेंस, और वो भी कितना, दो लाख रुपए का।
रुपए का।
तो ये बहुत ही बेस्ट है। मतलब बारह रुपए का मतलब क्या हो गया, दो समोसे और चटनी, इतने ही तो होते हैं बारह रुपए, और दो लाख रुपए का इंश्योरेंस हो गया। अगर उस आदमी की कभी भी डेथ होती है एक्सीडेंट से, एक्सीडेंट का है ये, तो उसकी फैमिली या जो भी नॉमिनी होगा उसको दो लाख रुपए मिलेंगे। आपको मैं बता दूं, अगर आप एलआईसी का दो लाख रुपए का इंश्योरेंस कराएंगे तो उसकी किश्त कम से कम कुछ नहीं है तो बारह से पंद्रह हजार रुपये आएगी छमाही, ठीक, और यहां तो बारह रुपए में ही काम हो गया,
ये
ठीक। लेकिन अगर मान लो कोई डेथ ना हुई या कोई एक्सीडेंट में कुछ हुआ, और ऐसा नहीं है कि मरना ही है, इसमें एक और बेनिफिट है कि मान लो किसी आदमी की एक्सीडेंट होता है और उसका एक हाथ कट जाता है, एक, एक पूरी तरीके से कोई ऑर्गन फंक्शनलेस हो जाता है, तो उसमें एक लाख रुपए मिलता है उसको, और आपने दिया ही क्या, बारह ही रुपए तो दिए। इसी में एक और आता है, वो है थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़ को, जिसे कहते हैं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, और इसके अंतर्गत आपको दो लाख का इंश्योरेंस होता है उस आदमी का, लेकिन उसमें लाइफ कवर होता है, यानी कि कोई भी डेथ हो, नेचुरल डेथ हो, एक्सीडेंटल डेथ हो, सब डेथ हो, बस मरना चाहिए, वो कवर हो जाएगा कैसे भी।
कैसे भी।
इसमें सिर्फ एक्सीडेंट कवर था, इसमें सभी तरह की डेथ कवर है। मान लो वह किसी को मेडिकल, किसी को कैंसर है, उससे ही मर गया वो, तो भी होगा।
सर अगर मरा नहीं हो तो सर नहीं मिलेगा सर इसमें?
<laughs> इंश्योरेंस मरने पे ही है, कोई भी इंश्योरेंस जो होगा वो मरने पे ही है। चलिए बच्चों लौट के आइए, मिलते हैं, इस टॉपिक को और अच्छे से बता दें, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल है।
जी जी।